ना करो अभिमान इतना कि ना करो अभिमान इतना ये छोटी सी जिंदकी है इसे खुल कर जी लो क्योंकि गुद्रत को वक्त नहीं लगता आपका अस्तित्व है मिटाने में पस चंद सेकिंडों में आपका परजेंट से पास्ट में बदल सकते हैं आपको तो हमेशा मुस्कराते रहे और शादगी से अपना जिवन जीते रहे हलो गुड मॉर्ण प्रिशकार कलासे सरदार सेर के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हो गया हूँ एक नए एनरजेटिक डोज के साथ 28 जुलाई का करेंट अफ़ेर लेकर डोज नमर है अपना 50 एक तो चलिए अपन देखते हैं 28 जुलाई के जितने भी करेंट अफ़ेर के क्यूशन बनते हैं उन पे डिसकस करते हैं चलिए यह रहा पहला क्यूशन आपकी स्क्रीन पर यूनेस्को के दुआरा भारत के 49 में विस्वे विरसस्तल के रूप में किसे चुना गया है तो ये किसे चुना गया है यो यूनेस्क के दुआरा आभी विस्वे विरसस्त दरोर में सामिल कर लिया गया है अपने राजदानी जैपूर को भी वल्ल हरिटेज सिटी में सामिल कर दिया गया था और इसमें कुल टोटल कितने मेंबर होते हैं वो 21 लोग होते हैं वो इस पर कमिटे बिठाते हैं और उसी के अकोर्डिंग है वो डिसाइड करते हैं कि कौन सा स्तल है या कौन सा सहर है वो इस विरास स्तल में आएगा तो चलिए अब थोड़ा तेलंगाना के बारे में जान तो तेलंगाना की केपिटल क्या है तो वो हिंद्राबाद है जो मोसी नदी के किनारे बसा हुआ है और सीम है के चंदर शेकर राव गवरनर है डॉक्टर तमिल साही सोनराजन और परमुक्तियोहार कुझसा है तो परमुक्तियोहार कानूमा परमुक्तियोहार है नेशन परक कुञ कुंसा है तो गष्चू, बर्मान लेड़ी, मर्ग वाड़े नेशन परक है और इसे क्रेटिव सीटी ओडेटflower किया गया है और चलिए अब थोड़ा UNESCO के बारे में बिचर्चा कर लेते हैं तो UNESCO इसकी फुल फुर्म क्या है तो UNITED NATION EDUCATIONAL SCIENTIFIC AND CULTURAL ORGANIZATION क्या है UNITED NATION EDUCATIONAL SCIENTIFIC AND CULTURAL ORGANIZATION जिसकी स्थापना कब हुई थी तो जिसकी स्थापना हुई थी गुर्णी सो पैंतालीस में हुई थी और इसका हेड़कॉाटर कहा है तो वो है पेरिश में इसका हेड़कॉाटर है तो चलिए अब हम नेक्ष्ट कुशन पर देखते हैं तो यह करनाटक के मुख्य मंतरी बीएस यदुरुपा ने अपने पद से इस्तिफा देने की गोशना की है तो यह करनाटक के मुख्य मंतरी है जिन्होंने इस्तिफा देने की गोशना की है अब इनको दो साल कंप्लीट होने वाले हैं वो इससे पहले हैं इन्होंने इस्तिफा वो कहां बन रहा है तो वो हुबली करनाटक में बन रहा है और सबसे उंचा कहां बन रहा है तो वो जमुकस्मीर के जनाब नदी पर बन रहा है और अलमाटी बांध है वो कौन सी नदी पर है तो वो कृष्णा नदी पर है और कुर्षन राध सागरबान्ध वो कौन सी नदी पर हो कावेरी नदी पर है, नेशन परक उनकों से है, तो बांधीपूर, अंशी, नगरहुल और कुदेर मुख है, ये इपोर्टेंट यहांके नेशन परक है, तो चलिए नेश्ट कुषन पर चचा करते हैं, दोस्तों, अपनी स्क्रश निकाल लिए और अगर पसंद नहीं आए तो कमेंट में अपनी राय दीजिए और डिसलाइक भी कर सकते हैं तो चलिए हम नेक्स्ट कुशन देखते हैं हाली में भारत के किन दो रज्यों के बीच सीमा विवाद है वो छिड़ गया है वो किन दो रज्यों के ब गया है तो इस पर अपने ग्रैम अंतरी जी कौन है तो अमिच साजी है तो उन्होंने अभी इसके कमान संबाली है और दोनों के सीम है उनसे चर्चा की है तो अब यूज में यह या रहा है कि अब वहां के इस्तिती है वो नॉर्मल है तो चलिए हम देखते हैं मिजोरम के ब पिल्लाई है और असम तो असम आपको पता है सबसे ज़्यादा नेसम परक में के मामले में कौन से स्थान पर है तो तीस स्थान पर है अपने भारत में पहले स्थान पर कौन से है तो पहले स्थान पर है अंडमान दीप सुम्ह और मद्य प्रदेश है दिन में दोनों में दस दस नसे परक है और आसम में कितने हैं तो वो साथ नसे परक है तो असम की केपिटल क्या है वो दिस्पूर है सीएम कोन है तो है मन्ता अबिश्वा सर्मा है गवरनर है जग दिस्मु की नसे परक जान लेते हैं इपोर्टेंज डब ओकता देता हूं मानस औरंगागा गाजी र महिलाओं के शुरुक्षा के लिए इस्पेसल फॉर्टी दस्तावेज का दस्ते का गठन किया है तो यह किस ने किया है तो यह मद्य प्रदेश ने किया है जैसे आपने देखा होगा इस्पेसल 26 जो मुवी एक्षिकुमार के आई थी ठीक उसी तरह यह इस्पेसल फॉर्टी दस्ते का गठन किया है तो मद्य प्रदेश तो मद्य प्रदेश के बारे में पन जानते हैं तो वहां के सीम कौन है तो वहां के सीम है शिवराज सिंग चुहार वो गवर्नर कौन है तो अनंदी बेन पटेल थी पहले अब उनकी जगए हो गया है मंगू भाई चगन भाई प कौन कौन से हैं तो काना बांदा उगट मादो संजे पन्ना सत्पुड़ा ये इंपोर्टेंट वहां के ने समपा रहा है और शोया इस्टेट वैड टाइगर स्टेट के नाम से भी से जाना जाता है और इसका जो मद्य परदेश का बाचा गाउं है वो सोरुजा संचाली तोन मनाया गया था 26 जुलाई को सभी कारगिल दिवस में जो लोग सहीद हुए उनको याद करने के लिए ये दिवस मनाया गया है और ये युद कब हुआ था कारगिल युद तो ये 1999 में वा था बारत और पाकिस्तान के बीच और वो उस टैम पीम को उन थे तो अटल भीहरी व लोद्रा की है वो मुवी आ रही है जो 12 अगस्त को रिलीज होगी आप अगर देखना चाहों तो देख सकते हों चलिए नेक्स्ट कुछन देखते हैं कौन से अंत्रिक्स एजनसी बरस्पती ग्रह पर रोकेट बेजेगी तो ये कौन सी बेजेगी तो ये बेजेगी नासा बारे में जान देते हैं तो नासा की फुल फोर्म क्या है तो नासा की फुल फोर्म है नेशनल एरोनोटिक्स एंड स्पेस एड्मिनिस्ट्रेशन क्या है नेशनल एरोनोटिक्स एंड स्पेस एड्मिनिस्ट्रेशन स्थापना जिसके कब हुई थी तो वही थी गुनीस जु और ने इन दा यूएस से नामक पुष्टक किस ने लिखी तो यह किस ने लिखी है तो यह ब्राक ओबामा और ब्रुस स्प्रिंगन सन्ने लिखी है तो इसका सही अंसर हो जाएगा वह यह बै हो जाएगा इसमें ब्राक ओबामा की है वो जो जीवन के बारे में बताया गया है वो अमेरिका की पूरो रास्ट पती है और इनकी एक पहले भी एक पुस्त काई है उसका क्या नाम है तो एप्रोमिस लेंड क्या है एप्रोमिस लेंड तो चलिए नेक्स्ट कुशन देखते हैं नागरिक उडियन सुर्खशा ब्यूरो के नए डी जी कौन बने है खिलाडी कौन बने है तो वो कौन बने है तो वो इसका सही अंसर है वो है फर्थ्यू सो बने है तो सबसे कम उमर के हैं आप सबको पता ही होगा ये दिल्ली केपिटल के आईपिल में खेलते हैं तो नेक्स्ट कुशन देखते हैं पंगा वो किसल दếश ने विख्षित किया है तो यह इस्रैल देश ने विख्षित किया है किसने इज्रैल देश से लिक्षित किया है इस सब्छेट में क्या है तो यह बहुत ही खतरनाक शॉप्तर रह् warning से यह होता है कि एगर आप चाहो तो उसकी पर्सनल डिटेल है वो निकाल सक्ते हों या Henny उसके अकाउंट डिटेल भी निकल सक्ती है और इसकी तो वर्ट्सण फेस्वूक टेट है वो भी निकल सक्ती है तो लग रहा है कि जो भारत की सरकार है वो इससे software का यूज करके कुछ नेता या या यहां तक के जज़ की सीक्रेट चेट्स है वह भी निकाल रही है तो इसका development किस ने किया है तो जो इज्राइल ने विक्सित किया है तो चलिए नेक्स ट्विशन देखते हैं समाइल योजना किस मंतरा ले द्वारा लॉंच की गई है तो समाइल योजना किस मंतरा ले द्वारा लॉंच की गई है तो ये कहां की गई है तो ये चेरा पुंजी में की गई है इसका सही अंसर है वो है चेरा पुंजी में की गई है तो इसका इसे सदाबार पुरोतर भी कहा गया है और यह हमिट साहजी ने इनका उना उद्गाटन किया है और वो ग्रीन जी को बढ़ाने के लिए किया गया है तो इसमें असम राइफल है वो ग्रीन जी को बढ़ा रही है तो इसका ध्यान वो असम राइफल ही रखेगी तो चलिए नेक्स्ट कुशन देखते हैं हाली में टाइफून इन फा ने किस देश में भारी तबाई मचाई है तो ये किस देश में मचाई है तो ये चीन में मचाई है तो ये वहां के विदेश में जो तुफान आते हैं ये चकरवात आते हैं उनको इस टायब का नाम देते हैं जैसे अपने भी एक आया था नाम दिया था इंडिया में ताउत इया था आपने सुना होगा तो चीन में आया है और इसे डबलू एमु ने कहा है कि ये climate change का है climate change के वज़े से चीन में तबाई आई है और इसका ये चीन खुद ही जिमेदार है क्योंकि आप सब को पता है तो आप सब को पता है ये चीन है वो nature के साथ कितना हिलवाड करता है तो ये किया कह है कि ये हर जगए पानी पहुंचाने चाहिए के जक्रा में नदियों पे चीं में जितने भी नदियां है उस्वे बना दिया है तो उसके वज़े से अब जगा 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 guilty से अपने भी नहार ये नदियां सो च्छोट चोट िनिकाली जाती है वी कुशी तरह चीन ने भी निकाल दिया तो उसके वज़े से वहाँ पर बारिस होई है और वो पानी है वो पानी अपना रास्ता कहीं तो बनाए गाई तो डबलो एमो ने कलाइमेट चेंज है वो बताया है तो इसका सेयंसर हो है चीन चलिए नेक्स केशन देखते हैं इस देश ने भारत की कोविड नाइनटीन वेक्षिन कोवेक्षिन के साथ समझोता समाप्त कर दिया है तो यह किसने किया है तो यह ब्राजिल के साथ है वो समाप्त कर दिया है क्य कहीं को पहल हो पिए अबीद और भायो टेक्स थे रही थी और वे युझ्छ तो गया है कि आभी तक बारत बायो टेक्स पुर्डा है कि अंच्ट सब्सक्रीड ऑट है कि यह किस कंपनी के M.D. के पद से दिया है तो H.C.L. किसे दिया है? H.C.L. तो H.C.L. किस ता अपना कब होई थी? तो यह 1976 में होई थी और इसका CEO कौन है परजेंट में? तो C.V.J. कुमार है और इसका हेड़कॉाटर कहा है? तो हेड़कॉाटर है नौइड़ा में कहा? नौइड़ा में यह लस्ट डोज का क्यूशन है तो इसका सही अंसर है वो है मद्यपरदेश और यह आपके लिए छोड़ा गया क्यूशन है आप इस कांसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दे और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ है तो लाइक कर दे और अगर पसंद नहीं आ है तो कमेंट बताते हुए डिसलाइक भी कर सकते है आप सबतन तरहें मैं आपसे आगे लेता हूँ जै हिन जै भारत बाई बाई टेक केर